मैं दिलीप साहब का बहुत बड़ा फ़ैन हूँ। मैंने मुग़ल आज़म कम से कम 200 बार देखी होगी और मुझे लगता है कि लेजेंड, उनसे बड़ा एक्टर ना हुआ है ना कोई हो सकता है। इंस्टीट्यूशन है, सारे लोग उनसे सीखते हैं और बहुत पर्सनली मैं उनको मानता हूँ। बड़ी इच्छा थी कि वो आपकी अदालत में आए। मैंने वक्त मांगा, उन्होंने टाइम दिया। बड़ा सा दरवाज़ा खुला, मैं गाड़ी से उतरा। उनका बड़ा शानदार ड्राइंग रूम, बड़े-बड़े सोफे उसके अंदर, उससे गुजारते हुए मुझे ले गए। उनके जो असिस्टेंट थे, उनके एक बड़ा लॉन था पीछे, लश ग्रीन लॉन, चारों तरफ ग्रीन ट्रीज लगे हुए, उन सब के बीच में एक सफ़ेद रंग का डेक बना हुआ था। उस डेक के ऊपर एक टूटी हुई टेबल प्लास्टिक की रखी हुई थी और दो प्लास्टिक की कुर्सियाँ रखी हुई थी। तो मैंने देखा दिलीप साहब सफ़ेद पैंट, सफ़ेद कमीज़ चलते हुए, ऐसा लगा जैसे शहंशाह चलता हुआ आ रहा है। उनकी चाल, वहाँ से निकल के वो आए, कुर्सी के सामने खड़े हुए और कहा कि कैसे हैं आप? मुझे ऐसे लगा जैसे कोई आवाज़ दिल के अंदर उतर गई। बैठिए, कहिए कैसे आना हुआ? तो मैंने कहा दिलीप साहब, मैं आपको आपकी अदालत में इनवाइट करने के लिए आया हूँ। बरखुदार, क्या पूछेंगे आप दिलीप कुमार से? मैंने कहा जी आप हाँ कहेंगे, मैं प्रिपेयर करूँगा, तैयारी करूँगा, मैं जानता हूँ आप क्या पूछेंगे। आप पूछेंगे दिलीप कुमार, तुम डायरेक्टर के काम के साथ इंटरफेयर करते हो। आप पूछेंगे तुम दिग्दर्शक के काम के साथ हस्तक्षेप करते हो। तो मैंने कहा हाँ, ये तो सवाल पूछ सकते हैं। उन्होंने कहा 12 सितंबर 1973 एक मोहतरमा आई थी दिलीप कुमार का इंटरव्यू करने, उन्होंने यही सवाल पूछा था। तो जानते हैं मैंने क्या कहा? मैंने उनसे कहा कि क्या क्या आसिफ अपनी कब्र से उठ के आए थे आपको बताने के लिए कि मैं उनके काम के साथ इंटरफेयर करता हूं? क्या महबूब खान की आत्मा आई थी जिसने आपको बताया? तो मोहतरमा ने कहा कि मैंने सुना है, सुना है कि बिना पर आपने यूसुफ खान से सवाल पूछा, सुना है कि बिना पर आपने दिलीप कुमार से सवाल पूछा, गेट आउट, इंटरव्यू बर्खास्त। तो मैंने कहा छोड़िए साहब, मैं नहीं पूछूंगा ये वाला सवाल, अब क्या करना है, नहीं मुझे तो शो करना है। बेशक आप पूछेंगे, ये आपकी अदालत है, ये जनता की अदालत है, बरखुदार आपको पूछना पड़ेगा और मुझे जवाब देना पड़ेगा। और क्या जवाब दूंगा मैं?
मैं आपको बताऊंगा कि महबूब खान ने मुझे कहा कि यूसुफ ज़रा नाच दे यार, अगर नाचेगा नहीं तो हम दोनों महबूब स्टूडियो के बाहर कटोरा लेके भीख मांग रहे होंगे। तो रजत साहब मैं नाचा, फिर वो खड़े हुए, फिर गाना बताया, कहा फिर मैं ऐसे ठुमका लगाया और उसके बाद नाचा तो फिर सब नाचता ही रहा। फिर गोपी में नाचा, गंगा जमुना में नाचा, और पूरे उन्होंने अपने डांस सीक्वेंस एक के बाद एक पंद्रह मिनट तक वो गिनाते रहे कि कहाँ कहाँ नाचे, कैसे कैसे नाचे। तो मैंने कहा साहब ये तो बड़ा अच्छा आपका जवाब हो गया, और क्या पूछेंगे आप? मैंने कहा जी मैं आपसे आपकी लाइफ के बारे में, आपके तू बल्ली नू जानना है? अचानक पंजाबी मोबाइल। मैंने कहा जी बल्ली कौन? मैं नहीं जानता बल्ली। बल्ली मेरा यार। तो मैंने कहा जी मैं तो बल्ली को नहीं जानता। कहने लगे बल्ली के बारे में पूछी। मैंने कहा जी अच्छा। फिर उन्होंने किस्सा बताया कि कैसे वो मॉस्को में थे, बीमार हो गए थे और होटल में थे, और उस होटल में उनके पास पैसे नहीं बचे थे क्योंकि तीन चार दिन बुखार में रहे और उनका बिल काफ़ी एक्स्ट्रा हो गया। उनको सबसे अजीज़ उनकी टाइयाँ हैं। तो कहने लगे अरे शर्मा साहब मैं चार बजे बुखार में था, उठा, मैं देखा यार बल्ली कितने चला गया। तो मैंने खिड़की खोली, सामने नीचे रेड स्क्वायर पर बल्ली ऐसे हाथ में लेकर मेरी टाइयाँ बेच रहा था। तो मैं क्या बल्ली है कि कितना यार। तो तो मैंने कहा जी मैं बल्ली की भी बात करूँगा, तो बल्ली है कहाँ? कहते ओ ते बल्ली तो मर गया फिफ्टी सेवन में। तो मैंने कहा जी अभी हम फिफ्टी सेवन तक ही पहुँचे हैं। तो कहते हैं भाई बड़ी कहानियाँ हैं दिलीप कुमार की। आप सोचिए कि पूरा दिन उस वक्त से लेके शाम को छः बजे तक वो मेरे साथ डिस्कस करते रहे प्रोग्राम। और फिर एक स्टेज आई तो उन्होंने कहा देखो एक प्रोग्राम में तो होगा नहीं, तुम्हें करना पड़ेगा Aap Ki Adalat दिलीप कुमार एक, Aap Ki Adalat दिलीप कुमार दो, Aap Ki Adalat दिलीप कुमार तीन, आपकी अदालत। मैं कहा जी ठीक है तीन, नहीं नहीं नहीं, वो बारह तेरह तक पहुँचे। फिर उन्होंने फाइनली पूरे दिन जो बातें बताई वो इतनी इंटरेस्टिंग थी, मेरे जहन में एक एक बात आज भी ताज़ा, उनकी आवाज़ कान में गूंजती है। And for the great day. अब आखिरी उन्होंने पूछा भाई जज कौन होगा इस शो में, आप बताइए अगर आपकी कोई चॉइस है तो। नहीं नहीं आपने क्या सोचा है? तो मैंने कहा जी तुम प्रोग्राम भी डिस्कस करो, लेकिन जैसे अब आप बड़े लेजेंड हैं तो उस समय सबसे बड़ा नाम जर्नलिस्ट में, क्योंकि नॉर्मली मीडिया के लोग होते हैं इसमें जज, तो खुशवंत सिंह, वो नामाकूल इंसान। तो मैंने कहा गोली मारी है साहब उनको, मैं छोड़िए उनको, क्या मुझे क्या करना है उनसे जज को। खालिद मोहम्मद, तो उन्होंने एक ऐसा शब्द इस्तेमाल किया मैं पब्लिकली इस्तेमाल नहीं कर सकता, वो उसकी औलाद।
जो मैं नाम बताऊं उसके ऊपर वो ऐसा कमेंट कर दें। मुझे लगा कि कहीं जज के नाम पर ही ना बात अटक जाए, तो मैंने उनको कहा साहब ये जावेद अख्तर, हाँ जावेद अख्तर ठीक है। तो तय हो गया कि साहब जावेद अख्तर जज रहेंगे, ये प्रोग्राम होगा, ये ये सवाल पूछेंगे, सब कुछ। फिर कहा अभी एक राउंड और डिस्कस करना है। अच्छा साहब, मैंने कहा मैं ज़रूर करूँगा। मैं कलिंगा वो फिल्म बना रहे थे, उसकी लोकेशन के लिए मुझे जाना है राजस्थान, तो आप दो दिन मेरे साथ रहना, प्रोग्राम भी डिस्कस करेंगे, लोकेशन भी ढूंढेंगे। मुझे लगा मर गया मैं यार क्या। अब मैंने कहा चलिए कोई बात नहीं, आप कहेंगे मैं ज़रूर चलूँगा, it will be an experience. तीन चार दिन के बाद में मुझे जावेद साहब का फ़ोन आया, भाई शर्मा साहब, मैंने कहा हाँ। मैं क्या बिगाड़ा तुम्हारा? मैंने कहा जी क्या हुआ? मैं क्या बिगाड़ा तुम्हारा? मैंने कहा जी मुझे समझ नहीं आया, यूसुफ साहब से आपकी क्या बात हुई? मैंने कहा यूसुफ साहब से बात हुई थी कि प्रोग्राम में आप जज बनाएंगे, वो किसी के नाम पर मान नहीं रहा था, आपके नाम पर मान गए। कहते हैं यार पाँच दिन से बुला के जजमेंट लिखा रहे हैं। कहते हैं यार साला मुकदमा हुआ नहीं है और मैं जजमेंट लिख रहा हूं, वही ये क्या किया तुमने? ऐसे थे दिलीप कुमार। वो फाइनली वो प्रोग्राम कभी रिकॉर्ड हो ही नहीं पाया क्योंकि उसका डिस्कशन ही कभी खत्म नहीं हुआ। लेकिन उनका बहुत अफेक्शन मिला। प्रोग्राम डिस्कस करने के बहाने हम लोग मिलते थे और इतना प्यार उनसे एक रिश्ता बन गया जो शायद ये रिश्ता मैं कभी भी भूल नहीं पाऊंगा। ये मेरे लिए बहुत बड़ी उपलब्धि, बड़ी अचीवमेंट, आशीर्वाद मैं मानता हूँ भगवान का कि मुझे मौका मिला ऐसा रिश्ता बनाने का और बहुत प्यार उन्हें मिला। हमारी जब शादी हुई उसमें वो आए, फिर जहाँ भी मिलते थे वो मुझे पहले याद दे रहा है, बेगम कैसी हैं? मैं ठीक है, बुलाइए। जहाँ भी होता है ऋतु जी को बुलाएंगे, फिर दोनों का हाथ पकड़ के रहेंगे, ठीक चल रहा है सब, देखो मैं आपकी शादी में आया था, हुआ ना मुबारक, हुआ ना मुबारक। तो ऐसे लेजेंड्स, ऐसे लोग सदियों में एक बार पैदा होते हैं।